बीते दिनों जहां पंजाबी म्यूजिक सिंगर एपी ढिल्लों विदेश में एक हादसे का शिकार हो गए थे, वहीं अब bollywood के मशहूर प्लेबैक सिंगर जुबिन नौटियाल को लेकर भी एक बड़ी खबर सामने आ रही है। जुबिन हाल ही में एक दुर्घटना के शिकार हो गए। गुरुवार सुबह एक हादसे में सिंगर की कोहनी और पसलियां टूट गई, यहां तक कि सिंगर के सिर में भी चोट आई है, जिसके बाद उन्हें मुंबई के ही अस्पताल में भर्ती कराया गया। ये सब हादसा तब हुआ जब वो अपने घर की सीढ़ियों से गिर गए।
सीढ़ियों से गिरे जुबिन नौटियाल, टूट गई सिंगर की कोहनी और पसलियां। अस्पताल में भर्ती जुबिन के हाथ का हुआ ऑपरेशन। रिपोर्ट्स के मुताबिक जुबिन को इतनी ज्यादा चोट लगी है कि डॉक्टर्स ने उनके दाएं हाथ का ऑपरेशन किया है। इसके अलावा डॉक्टर्स ने उन्हें दाएं हाथ का इस्तेमाल ना करने की सलाह दी है। बता दें कि पिछले हफ्ते ही जुबिन ने दुबई में लाइव कॉन्सर्ट में परफॉर्म किया था। खबरों के मुताबिक इसी इवेंट के बाद वो घायल हो गए थे। वहीं हाल ही में जुबिन का गाना तू सामने आए रिलीज हुआ था। इस गाने के साथ जुबिन काफी चर्चा में थे। दूसरी ओर जुबिन नौटियाल पिछले दिनों खालिस्तानी लीडर जय सिंह के चक्कर में सोशल मीडिया ट्रोलिंग का शिकार हुए थे। उनके खिलाफ हैशटैग अरेस्ट जुबिन नौटियाल नाम का ट्रेंड भी चला था। गौरतलब है कि जुबिन नौटियाल ने चार साल की उम्र से म्यूजिक सीखना शुरू कर दिया था। वहीं अठारह की उम्र में वो फेमस होने लगे थे। साल दो हज़ार ग्यारह में जुबिन ने एक्स फैक्टर नाम के सिंगिंग रियलिटी शो में हिस्सा लिया। वहीं जुबिन ने दो हज़ार चौदह में आई फिल्म सोनाली केबल के गाने एक मुलाकात से अपनी हिंदी फिल्म सिंगिंग करियर की शुरुआत की। जुबिन अब तक पच्चीस से ज्यादा पुराने गानों के रिमिक्स वर्जन भी गा चुके हैं। जुबिन नौटियाल ने bollywood को राता लंबिया, लुट गए, हमनवा मेरे और तुझे कितना चाहने लगे हम, तुम ही आना, बेवफा तेरा मौसम चेहरा जैसे सुपरहिट गाने दिए हैं। म्यूजिक इंडस्ट्री में जुबिन नौटियाल ने खुद अपनी मेहनत के दम पर अपनी पहचान बनाई है। उनके गाने फैंस को खूब पसंद आते हैं। उनके अधिकतर गाने हिट रहे हैं। जुबिन सिर्फ अपनी आवाज़ ही नहीं बल्कि अपने क्यूट लुक्स के लिए भी जाने जाते हैं। यही वजह है कि सिंगर के फीमेल फैंस की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। बहरहाल इस हादसे के बाद सिंगर के फैंस उनके जल्द ठीक होने की दुआएं भी कर रहे हैं। जैसे ही सिंगर को लेकर एक खबर सामने आई, उनके फैंस चिंता में आ गए। फैंस बस यही दुआ कर रहे हैं कि वो जल्द से जल्द ठीक हो जाएं। अपने चहेते सिंगर को यूं तकलीफ में देख फैंस परेशान हैं। वहीं हम भी उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना करते हैं। Bureau report, E twenty four.